नमस्कार, आदाब, NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे बिलकिस बानो जी से और उनके परिवार से, उनके शौहर याकूब जी से। आ, हमारे NewsClick में आपका बहुत बहुत स्वागत दोनों का। तो पहला सवाल तो यही कि आप अभी ये जो जजमेंट आई है, जो नतीजा कोर्ट ने सुनाया है, बहुत एक लंबे अरसे के बाद आपकी बहुत लंबी लड़ाई रही, तो उस अरसे के बारे में आप थोड़ा सा बताना चाहेंगी कि कैसा रहा इतना लंबा टाइम?
इतना लंबा टाइम हमको बहुत तकलीफ़ में रहा और बहुत तकलीफ़ें झेली और बहुत परेशान थे हम, क्योंकि हमारा चौदह लोग को मार डाला, वो सब याद आ रहा है, अब परिवार के बगैर रह रहे हैं वो सब, इसके लिए हमको बहुत झेलना पड़ा सत्रह साल में।
तो आप भी कुछ बताएंगे कि कैसी परेशानियां आई आपको, इतने समय आपने लड़ाई लड़ी है ये?
ये बहुत सारी परेशानी आई है सत्रह साल के अंदर। इतनी लंबी लड़ाई लड़ते लड़ते बिलकिस को और बिलकिस के साथ हर वक्त मैं साथ रहा हूँ। तो जैसे कि एक एक जगह से दूसरी जगह जाना, मकान बदलना और रहना, डर डर के रहना, बहुत सारी मुश्किलें। चौदह लोगों को मार डाला, उनको भूलना बहुत मुश्किल की बात थी।
आपने जब ये हादसा हुआ, जब ये हिंसा हुई आपके साथ, उसके बाद दो साल तक आप लोगों ने बहुत बार, लगभग बीस बार आपने मकान बदला, तो आप थोड़ा सा बताएंगे कि कैसे, क्यों आप लोगों को इतना ज़्यादा अपनी जगह छोड़नी पड़ी बार बार?
देखो, एक केस चलने पर इसने हमको बीस बार, पंद्रह बीस बार मकान जो बदलने पड़े, थोड़ा डर भी था और हमको ये लग रहा था कि किसी को पता चल जाएगा हम यहाँ रहते हैं, कोई प्रेशर करेगा, कोई दबाव डालेगा, कोई खतरा लगेगा, उसी वजह से हम बार बार मकान बदलते रहे।
अम, एक चीज़ है कि आप ही ने पिटीशन डाली कि ये केस गुजरात में ना चले, गुजरात के बाहर चले, तो वो कौन सी घटनाएं थी, क्या कुछ ऐसी चीज़ें हुई, किसने दबाव डाला, उसके बारे में थोड़ा सा अगर आप बताएं कि क्यों आपको लगा कि गुजरात के बाहर ही होना चाहिए आपका की सुनवाई।
क्योंकि हमारे गुजरात में हमको न्याय नहीं मिला है, हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई है, गुजरात सरकार ने हमारा कुछ नहीं किया है।
तो दंगों के बाद भी आपको, जैसे आपने ये केस फाइल किया, तो सरकार की तरफ से आपको कोई सुविधा या कोई साथ नहीं दिया गया?
कुछ नहीं, कोई साथ नहीं दिया हमको।
आपको इतने साल आपने लड़ाई लड़ी है, कभी आपको लगा कि बस ख़त्म हो गया, छोड़ देते हैं? क्या आपको लगा, क्यों लड़ते रहे इतने साल? लोग यूँ आमतौर पे नहीं लड़ पाते हैं इतनी लंबी लड़ाइयाँ।
देखो, उसमें ऐसा है कि बिलकिस ने उम्मीद करके बैठी थी कि उनके साथ जो अन्याय हुआ है उसकी लड़ाई में लड़ूंगी, और उस सदस्य के साथ परिवार और मेरे भी एक परिवार, मेरे चाचा का परिवार, दोनों को मिला के चौदह लोगों को मार दिया। और तीन साल की लड़की जो मेरी थी वो बिलकिस की गोद में, उसको भी पटक के मार दी। तो वो सब चीज़ें थी हमारे सामने, वो सब सिलसिला था जो 2002 का। तो उस वजह से हमको लग रहा है कि हमारे देश के संविधान पर हमको भरोसा है, हमारे देश के कानून पर भरोसा है, और उसी हिम्मत से, देश के संविधान और कानून की हिम्मत से हम आगे बढ़ते रहे।
जी। अ, एक चीज़ जो आपके मामले में अ, साफ आई है बाहर की, जो सरकारी मशीनरी थी, सरकारी तंत्र थे, क्योंकि पुलिस वालों को भी अ, कोर्ट ने गुनाहगार माना है, दो डॉक्टरों को भी गुनाहगार माना है, तो थोड़ा-सा बताएं कि कैसे अ, इन लोगों ने आपके केस को कमज़ोर करने की कोशिश की?
जैसे कि इसमें केस को कमज़ोर करने की, कि वहाँ की जो पुलिस थी उस वक्त, तो उस पुलिस का लोकल दबाव या जो भी है उसके ऊपर जो भी कंडीशन है, जो पुलिस ने अभी इनके साथ जो व्यवहार किया बिलकिस के साथ, उसके केस को छेड़खानी की कोशिश की, तो वही चीज़ जो पुलिस ने डेड बॉडी सही नहीं दफन की, हमको दिया नहीं, और उसको एक ही जगह पे जहाँ पे उसकी डेथ हुई उसको मारा गया, उसी जगह पे एक खड्डा खोद के उसको दफन कर दिया और ना परिवार को सौंपा। तो वो सब बहुत सारी चीज़ें थी। तो लग रहा है कि वो पुलिस और चाहे जिसका भी उसके ऊपर हाथ हो पुलिस का हमारे साथ केस की छेड़खानी करने का, तो वही सब चीज़ें थी। तो उसी वजह से पुलिस को कोर्ट ने उनको साबित कर दिया कि आपने बिलकिस के केस के साथ छेड़खानी की है।
आप थोड़ा-सा बताएंगे कि जब आपने ये शिकायत दर्ज की पुलिस के साथ, तो आप जाती होंगी वापस पुलिस स्टेशन पता करने के लिए, या तो पुलिस का व्यवहार किस तरीके से था आपका, आपके साथ वहाँ पे?
जब मैं जो हादसा गुजरा वहाँ
जी, जी, जी।
उस वक्त तो पुलिस का व्यवहार कुछ अच्छा नहीं था। वो मैं पुलिस स्टेशन पहुंची, उसके बाद दूसरे दिन उन्हें एफ I R दर्ज करवाई।
जी।
वो लोग मुझे धमकी दे रहे थे पुलिस।
जी।
उन्होंने बोला कि अभी तू सब बोलेगी, सबका नाम ले रही है और सबका बता रही है, सब तेरे को जहर का इंजेक्शन दे के मार डालेंगे। जो मैंने बोला कि अब पढ़ के सुनाओ मेरे को, जो मैंने वो दिया बयान दिया है वो पढ़ के सुनाओ, तो उन्होंने मुझको धमकी दी।
जी।
और ज़बरदस्ती अंगूठा लेके मेरा लगा दिया।
अच्छा। तो अ, जितने टाइम ये केस चला गुजरात में और उसके बाद भी जब थोड़े टाइम तक गुजरात की ही सरकार और गुजरात की ही पुलिस इस पे तफ्तीश कर रही थी, तो उन्होंने किस तरीके से आपके केस को कमज़ोर करने की कोशिश की, अगर आप थोड़ा सा बता सकें तो? कुछ आप बोलती हों वो नहीं सुनते हों या गलत अ, कुछ चीज़ें दर्ज करते हों या ऐसा कुछ अगर हुआ हो आपके साथ, आपको क्यों लगा कि हम मैं गुजरात में मुझे न्याय नहीं मिलेगा?
उनको पहले से हमारे साथ ऐसा व्यवहार किया तो फिर हमको तो लगेगा ना कि हमको न्याय नहीं मिलेगा इधर। और डेढ़ साल तक बंद रहा हमारा केस, कुछ सुनवाई नहीं हुई हमारी।
जी। तो अभी इत, अब आपको इस फैसले के बाद कैसा लग रहा है? आपको क्या लगता है कि आगे आप क्या करना चाहोगे?
अब आगे हम जो Supreme Court ने अच्छा आदेश दिया है उसको बहुत सारा दिया है, बहुत अच्छा दिया है हमारे लिए, और और भी महिलाएँ हैं उनको भी अल्लाह दिलाए हमारे जैसा जो दिया हमको उनको भी मिलना चाहिए और उनको भी इंसाफ चाहिए।
जी। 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 आप थोड़ा सा बताएंगे कि 2002 के बाद गुजरात में रहना कैसा रहा आप लोगों के लिए?
हम लोगों के लिए गुजरात में बहुत तंग रहा रहने का और बहुत दबाव आ रहा था, हमको डर लगता था, अकेले रह रहे थे, नहीं हमारे परिवार के साथ नहीं रह रहे थे, तो इसके लिए हमको डर लगता था, इसके लिए हमको।
जी। तो आप जो और भी लोग हैं, क्योंकि सबको तो न्याय नहीं मिला है उन दंगों के बाद से, बहुत से ऐसे लोग हैं जो अभी भी इस कोशिश में हैं कि हमें भी न्याय मिले, आपको आप उनके लिए कुछ कहना चाहेंगी?
उनके लिए भी हम कहना चाहते हैं कि जो हमारे साथ हमको जो सपोर्ट मिला है हमको सबके साथ रह के, और सबका हम शुक्रिया अदा करते हैं और सबका आभार मानते हैं। हमारे परिवार की तरह हम गिनते हैं, सब हमारे परिवार जैसे ही।
जी।
बिलकिस का कहना है कि अब जो और भी महिला है जो अभी तक न्याय की राह देख रहे हैं, तो बिलकिस का कहना है कि उनको भी मेरे जैसा न्याय मिले और मेरी जैसी हिम्मत बढ़ाए और आप आगे बढ़िए कि आपको भी देश के संविधान के तहत और कानून पर भरोसा रखना पड़ेगा और आपको भी ऐसा न्याय मिलेगा।
जी।
उसके लिए हिम्मत से आगे बढ़ना पड़े। जैसे बिल्किस बड़ी और हिम्मत दिखाई, देश के लिए एक मिसाल बनी और देश की महिलाओं के लिए एक बहुत बड़ी जीत है।
जी।
हिंदुस्तान की, चाहे पूरी दुनिया की महिलाओं के लिए एक बहुत बड़ी जीत है बिल्किस ने जो जजमेंट मिला है।
जी। जी, जी, ज़रूर। आपने वोट किया है इस बार, तो उम्मीद आपने विश्वास तो जताया है हमारे देश के लोकतंत्र में, आपको कैसा लगा वोट करके?
पहले तो हम सत्रह साल जो हो गए, हम पहली बार वोट करने गए थे, क्योंकि हमको डर लगता रहता था कि हम जाएंगे तो हमको याद करेंगे या कौन है, क्यों कोई हमको मारेगा या ऐसे डर लगता था।
तो इस बार आपने क्यों सोचा कि
इस बार मैंने सोचा कि अब हमको वोट डालना ही है, हमारे गांव में रह रहे हैं तो हम डालने जाएंगे। और पहले तो हम हमारा रहने का ठिकाना नहीं था, इसके लिए हम नहीं डाल पाते थे और हमको डर भी लगता था।
हम लोगों ने वोट जो बिल्किस ने पहली बार डाला है,
और अपने देश की एकता के लिए हमने वोट डाला है और एकता रहे हमेशा हमेशा के लिए।
जवाब बिल्किस ने।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। न्यूज़क्लिक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।